Muzaffarpur में बारिश क्या हुई, तैरने लगा पूरा शहर। मोती झील सहित शहर की कई प्रमुख सड़कों पर पानी बह रहा है। नाले की गंदगी सड़क पर आ गई है। इसी बीच होकर जैसे तैसे आवाजाही कर रहे लोग। नगर निगम के सारे दावे की पोल बारिश ने खोल दी है। यह भी पता चलता है कि हर साल करोड़ों खर्च के बाद भी शहर को जल जमाव से मुक्ति नहीं मिल सकी है। नाले की उड़ाही के नाम पर लाखों खर्च हाल में किए गए, लेकिन सच यही है कि नाले जाम हैं और पानी निकल नहीं पा रहा है। कई घरों में पानी घुस गया है। सड़कों पर बने गड्ढों में लोग गिरकर घायल हो रहे हैं। सड़क पर कीचड़ और गंदगी से चलना मुश्किल हो गया। शहर निवासी संजीव कुमार का कहना है कि जल निकासी की व्यवस्था ठीक नहीं रहने की वजह से हल्की बारिश में ही शहर पानी पानी हो गया है। गली मोहल्ले में भी बारिश का पानी जमा हो गया। कई दुकानों में पानी प्रवेश कर गया है। इधर अहियापुर क्षेत्र के सभी सरकारी गैर सरकारी विद्यालयों में बारिश के पानी से बाढ़ का दृश्य उत्पन्न हो गया है। वहीं आसपास के निचले हिस्से में आवास बनाकर रहने वाले लोग भी संकट में हैं। सभी जगह बारिश का पानी भरा हुआ है। वहीं उत्तर बिहार के सबसे बड़ा श्री कृष्ण चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पताल के साथ जीएनएम स्कूल में भी जल जमाव हो गया है। इससे मेडिकल छात्रों का वर्ग जहां नहीं चल रहा, वहीं अस्पताल में भर्ती मरीजों की परेशानी भी बढ़ गई है।
हम लेटेस्ट खबरों को सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें digital News 20।